तो इंडिया में आपको Samsung Galaxy M51 smartphone मिल जाएगा 25,000 रुपी कीमत में और यहाँ पर आपको Poco X2 smartphone जो है वो मिल जाएगा 17,000 रुपी कीमत में तो यहाँ पर आज किस वीडियो में देखेंगे Samsung Galaxy M51 and Poco X2 आपके लिए इन दोनों smartphone में से कौन से smartphone option एक better option हो सकता है साधिसाद वीडियो को आप लोगो पूरा end तक देखना है क्योंकि यहाँ पर मैं दूँगा detailed comparison Samsung Galaxy M51 and Poco X2 smartphone के बीच में और साधिसा जो है वीडियो के end में जो conclusion वारा पाट आएगा वो most important होगा आप लोग इलिए जहाँ पर आप लोग फाइनली यह जिस decide कर सकते हो कि आपको किस की तरफ जाना है Samsung Galaxy M51 smartphone की तरफ या फिर जाना है Poco X2 की तरफ तो आएगे आज किस वीडियो शुरू करते हैं और करती है SDR 10 Plus को और यहां पर जो है screen के जो bottom में सबसे center वाले part में वहां पर आपको मिलेगा infinity का cutout जहां पर आपको मिल जाएगा installed selfie camera setup और जो पूरा smartphone का Samsung Galaxy M51 की तो यह तो बात होगी display के मामले में Samsung Galaxy M51 की compare करते हैं अगर Poco X2 से तो यहां पर display की size है वह मिलती है आपको 6.67 inches क इसका मतलब 1080p की resolution यहां भी मिलेगी एक IPS पैनल है और यहां पर आपको मिलेगी 120hz की refresh rate यहां पर display की बात किया जाए तो यहां पर आपको डिस्प्रेक्शन हो मिलेगी conding के गोईलगा swipe की क्या comparison है दोनों smartphone में सबसे पहली बात करेंगे display की size की तो यहां पर जादा वैसे को 0.3 inches यहां पर increasement में देखने को मिलेगा का आपको Samsung Galaxy M51 बात करेंगे display की quality की की तो एक तरीके से दोनों सेम है क्योंकि आपको दोनों smartphone में आपको 1080p और से भी जादा resolution मिलेगी पर जो बात करें जो display का panel है यहां पर फरक आता है बहुत बढ़ा बाला जहां पर आपको Poco X2 मे यानि Samsung M51 मिलता है आपको Samsung की तरह से आने वाला एक Super Amulet Plus का display तो यह बहुत बड़ी चीज़ है अपने आप में लेकिन यहां पे Poco X2 आपको एक बहुत कमाल की चीज़ दे रहा है जो कि आपको laptop में देखने को मिलती थी कभी कभी 120 Hz का fast refresh rate जिसके मतसे आपका smartphone है बहुत स्म Samsung Galaxy M51 क्योंकि जो fast refresh rate है इस मामले में लेकिन डिस्प्ले की quality matter करती है वो करती है इसके डिस्प्ले की resolution एंड पैनल की basis पे सबस्यादा में चीज़ यही होता है उसके बाद आती refresh rate, quarter sampling rate तो यह साथ ही चीज़े है तो इस मामले में theoretically तो और पर विनर है Samsung Galaxy M51 इसके रवागाई अगर बात करें सामनी तरफ में तो यहां पर आपको दिखने हो मिलेगा एक infinity or cutout shape में selfie camera setup और वो मिलेगा आपको 32 MP का इसी Samsung Galaxy M51 smartphone में अगर compare करते हैं इसे पोको X2 के camera comparison से तो यहां पर आपको सबसे पहले तो मिलती है 64 MP का quad camera setup जो सही में आपको दिखने हो मिल जाता है 64 MP के primary camera, 8 MP ultra wide lens, 2 MP depth sensing color, 2 MP micro lens इसी पोको X2 smartphone में और सामनी तरफ में आपको मिलेगा एक dual punch hole selfie camera setup आपको in display and top right corner में install जहां पर आपको मिलेगा 20 MP2 selfie camera तो पोको X2 मे आपको selfie के साथ एक ultra wide lens type भी देखने को मिल जागा तो आपको बहुत जादा मदद हो जाएगी और एक क्यों depth sensing भी देखने को मिल जाता है, क्या comparison ने दुनों smartphone के बीच में जो rare camera है, दुनों smartphone में कहीं एक घतक सेम है, जहां पर आपको देखा जाए 64 MP का primary camera दोनों में है, ले एक particular selfie camera की, तो इस मामने में भी Samsung Galaxy M51 आगे निकले जाता है, क्यों आपको मिलेगी 32 MP की selfie camera setup, मेरे ख्याल से है, यहां पर camera के मामने में 30 को जी तौर पर एक ultimate winner है, यहां पर आपका Samsung Galaxy M51, compare करते हैं, अगर battery comparison को, तो Samsung Galaxy M51 मिलता है, आपको 7000 mAh की battery capacity, आपको 7000 mAh की battery capacity, आपको सारे smartphone में आपको, मतलब की Samsung M series के सारे smartphone उठा कर देख लो, वहां पर आपको 15 Watt की चारे adapter मिलते थे, और Exynos 9611 का processor, मतलब certified होता था, definitely यह होना ही होना है, तो इस बार चेंज कर दी है, Samsung Galaxy M31S में भी 25 Watt का दिया था, और इस बार Samsung Galaxy M51 में भी 25 Watt का charging adapter दिया है, तो यह बहुत यह है कि यहाँ पर आपको एक reverse charging का better option मिल जाता है, जब आपका smartphone किसी dead होने की कगार पर होगा, तो आप किसे दूसरे USB Tab C smartphone वाले, port वाले smartphone से, आप अपने cable को लगा कर दूसरे smartphone से reverse charging ले सकते हो, एक exact तोर पे, एक urgent power consumption के तोर पे, तो यह बहुत जादा अच्छा है Samsung Galaxy M51 में Compare करते हैं, अगर इसे Poco X2 के battery comparison से, तो यहाँ पर आपको मिल दी है, 4500 mAh की battery के पसटे, 27W के charging adapter के साथ में, और USB Tab C की यहाँ पर आपको मिल लेगी connectivity, तो क्या comparison है, इन दोनों smartphone में सबसे पहले बात करें, capacity की, तो इस मामले में जो है, बहुत जादा ही अंतर है, जो की winner है, यहाँ पर Samsung Galaxy M51, दूसरी बात अगर बात करें, charging adapter की, तो ज्यादा कोई बड़ा अंतर नहीं है, 25W का यहाँ पर है, 27W का यहाँ पर है, तो 19.20 का फरक है, और मतलब क्या ही दिखा है, तो difference बहुत बड़ा होगा, क्योंकि यहाँ पर आप Poco X2 की charging speed को ले लो, और यहाँ पर की detailing में है, तो battery comparison में ultimate winner है, Samsung Galaxy M51, compare के जाए यहाँ पर processor के part को, तो Samsung Galaxy M51 ने मिलता है, आपको Qualcomm की तरफ से आने वाला Snapdragon 730G processor, obviously, यह cocktail core processor है, जो आता है, 2.2 GHz के primary clock speed के साथ में, and यह आता है, 8nm की fabrication technology के साथ में, और Adreno 620 के आपको मिल जाएगी GPU, तो यह कुछ ऐसा detail में जान Snapdragon 730G का ही processor मिलता है, एक octa core processor है, और यह भी आता है, Adreno 620, GPU के साथ में, 2.2 GHz की CPU frequency speed के साथ में, तो साइच जान कारी same to same है, तो यहाँ पर processor का part equal है, दोनों स्मार्टफोन में, अगर कब बात करते हैं, यहाँ पर slot sedan scanner की, तो Samsung Galaxy M51 ने मिलता है, आपको एक dedicated card slot option, जहाँ पर SIM card और एक memory card को लगा सकते हो, एक साथ इक समय पे, और जो fingerprint sensor का option है, वो मिलता है, आपको side mounted, इसी Samsung Galaxy M51 में, compare करते हैं, यहाँ पर Poco X2 के slot sedan scanner से, तो यहाँ भी आपको same as देखने को मिल लेगा, जहाँ पर आपको fingerprint sensor का option है, वो मिलेगा side mounted, लेकिन यहाँ dedicated card slot option ना होकर, Samsung Galaxy M51 के, अगर मैं बात करूँ, build quality की, तो यह पूरी की पूरी smart phone मने हुई, एक plastic bag के साथ में, प्लास्टिक bag के साथ में, जहाँ पर आपको finishing के है, वो glossy दिखने को मिल लेगी, और electric black and electric blue, यहाँ पर sapphire blue type कुछ करके, यहाँ आपको 2 color के option मिल लेगे, Samsung Galaxy M51 में, compare करते हैं, य glass back body design के साथ में, जहाँ आपको protection मिल लेगे, purple, red and blue, यहाँ पर आपको 3 color के वेरिंट्स दिखने को मिल जाएंगे, इसी Poco X2 smartphone में, तो मुझे पता है कि majority of people जाएंगे Poco X2 की तरफ कि यहाँ आपको glass back body design दिखने को मिल जाती है, और कहीं ने कहीं देखा जाए तो एक बहु जोड़ा सा unique है, जोड़ा सा glossy कर दिया है, तो वह चीज़ भी हम बिल्कुल neglect नहीं कर सकते हैं, इसके लाबागा इस अगर बात के जाए, प्राइजिंग की, Samsung Luxe M51 smartphone मिलता है, आपको 6GB RAM 128GB के base variant के साथ में, 25,000 रुपे की हीमत में, 8GB RAM and 128GB के other variant के साथ में 27,000 रुपे में, और यहाँ पर मैं compare करता हूँ, Poco X2 की base variant से, तो यहाँ पर आपको 3 variants पहली बात देखने को मिल जाते हैं, सबसे पहला variant है, 6GB RAM 64GB का, वो मिलता है आपको 17,000 में, 6GB RAM 128GB का other variant है, वो मिलता है 8,000 का, और 8GB RAM and 256GB का storage है, वो मिलता है आपको 21,000 रुपे का, तो यह कुछ ऐसी detail म M51 and Poco X2 smartphone के बीश में, और मैंने आपको A to Z comparison दे दिया है इन दोनों smartphone के बीश में, और मुझे आशा है कि आपको सारी शीज़े जो है, अशे समझ में आई होगी, जहाँ पर मैंने पूरी कोशिश की अपनी तरफ से, कि आपको हर एक पार्ट आप जो है, बहुत जोदा अच Samsung Galaxy M51 के 6GB RAM 128GB के variant को, Poco X2 के variant से, इससे आपसे Samsung Galaxy M51 हुआ आपका 25,000 रुपेगा और Poco X2 का 18,000 रुपेगा, और Poco X2 का 18,000 रुपेगा, तो फटा फट से देख लेता है कि क्या है comparison तोनों smartphone में, बैटरी के मामले में, विनर है यहाँ पे Samsung Galaxy M51, बात के जाए display की, इस मामले म तो मैंने जासे की बता दिया कि 730G और 720G में, मतलब दोनों smartphone वेरे से 730G का प्रसेसर मिलता है, तो कोई मतलब जादा क्या है, मतलब कोई differences नहीं, यह दोनों में equal है, बात के जाए अगर यहाँ पे camera की, तो एक तरीके से देखा जा तो camera, अगर rear camera की देखा जा तो एक तरीक आप से camera के मामले में, विनर सामसंग लेक्स M51 है, बात के जाए अगर यहाँ पे scanners वगरा की तो सेम है, बात के जाए अगर back body की, तो इस मामले में विनर एक तरीके से Poco X2 यहाँ पे आपको glossy back ने की glass back body design मिलती है, तो यहाँ पर देखा जाए एक तरीके से, तो सारे के सार वोट गये हैं, सामसंग लेक्स M51 को सिर्व एक चीज़ का वो है glass back body design को छोड़ कर Poco X2 में, तो क्या है इस लिए comparison देखो, सबसे पहली बात जो है, सामसंग ने अपने M6 में इस वार खास तौर पर, इस स्पेशली कहूंगा M51 में improvement तो किया है, दो तीन चीज़ों में improvement किय सबसे पहले तो आपको 6GB RAM का जो है version देखने को मलता है 128GB के storage के साथ में, तो यहां पर दिख लेते हैं फटा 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 जो है यहां पर प्राइसिंग में आपको यह दी गई है, सबसे पहले चीज़ है, यहां पर आपको बैटरी capacity बहुत बढ़ आखर दी गई है, म बहुत सब्सक्राइब की गई है, जहां पर HDR10 Plus का support है, infinity कट आउट शेप है, एक Super AMOLED Plus की display मिल ली है, जो कि Samsung कोदी प्रवाइड कर वाता है, तो आपको बता है कि display की quality अपने में कितना जा यूनिक है, इसके लावा यहां पर camera की पार्ट को देखा जाए, तो यहां पर आप processor बहुत है, नया नहीं है, पुराना है, लेकिन processor अच्छा दिया है, कि smartphone को अच्छे से manage किया जा सकता है, तो मेरे साब से Samsung M51 जो एक battery deal हो सकते है, आप लोगो 25,000 के around में, आपको दो चीज़ का फाइदा हो जागा, सबसे बहुत बढ़ी battery मिल जागा, दूसरी जी Samsung की branding मिले स्मार्फोन को देख रहे हैं, और उनको ऐसे कुछ ऐसा specification टाप चाहिए, तो मेरे ख्याल से POCO X2 बैटरे डिल हो सकते है, यहां पर एक तरीके से सेम ही है, जहां पर बस दो तिन चीज़ों की कमी है, Samsung M51 से, सबसे पहले चीज़ यहां पर बैटरी तुनी बड़ी नहीं मिलत दूसरी चीज़ जो है, डिस्प्ले में आपको सुपर अमलेट नहीं मिलता, और बाके ख्यार चीज़ जो है, स्थाड़ी 2 मेगा पकिसल की सेलफी नहीं मिलती, बाके सारी चीज़ जो है, बहुत ज़दा अच्छी है, तो मेरे साब से POCO X2 इनके बैटर डिल हो सकता है, जो इसे तो उसका experience मुझे लिख कर बदाओ, और वीडियो होती है कतम, अगर आपको पसंद आई हो, तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए, बाई!